Hi everyone, welcome back to my channel Alka ki Rasoikala. आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी ब्रेड रोल की recipe जो हम विदाउट ब्रेड बनाएंगे, जिसमें हम ब्रेड का यूज़ नहीं करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। इसके लिए मैंने यहाँ पर चार से पाँच रोटियाँ ले ली हैं। रोटियों को डालेंगे एक ग्राइंडिंग जार में। तो यहाँ पर मैंने सारी रोटियों के छोटे-छोटे पीसेस करके ग्राइंडिंग जार में डाल दिए हैं और इनको हम ग्राइंड कर लेंगे। तो हमें इस कंसिस्टेंसी तक इनको ग्राइंड कर लेना है। अब हम इनको ट्रांसफ़र करेंगे एक मिक्सिंग बोल में। साथ में इसमें डालेंगे चार से पाँच बॉयल्ड और मैश्ड आलू, एक चॉप की हुई गाजर, एक चॉप की हुई प्याज, वन टेबल स्पून अदरक लहसुन चॉप किया हुआ, चार से पाँच ग्रीन चिली, उन्हें भी फाइनली चॉप कर लिया है। अब सारी चीज़ों को हम ठीक से मिक्स कर लेंगे। अब हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा चॉप किया हुआ फ्रेश धनिया, स्वाद के अनुसार नमक, वन टीस्पून चाट मसाला और एक भरकर टेबल स्पून शेजवान चटनी। सारी चीज़ों को मिक्स करेंगे। तो इस मिक्सचर में हमें किसी भी बाइंडिंग की ज़रूरत नहीं होती है, क्योंकि सब्जियों में अपना खुद का मॉइस्चर होता है और इससे ये मिक्सचर बहुत ही आराम से तैयार हो जाता है। अब हम मिक्सचर का एक पार्ट लेंगे और इसको बीच में प्रेस करते हुए इसमें बीच में स्पेस बना लेंगे और यहाँ पर हम देंगे मोज़रेला चीज़। हम मोज़रेला चीज़ की इसमें फिलिंग भरेंगे। अगर आपके पास मोज़रेला चीज़ नहीं है तो यहाँ पर आप चीज़ स्लाइस का भी यूज़ कर सकते हैं या चीज़ क्यूब्स का भी यूज़ कर सकते हैं। तो बस हल्के हाथों से प्रेस करते हुए हम सारी बॉल्स को तैयार कर लेंगे। हमें यहाँ इनको हार्डली प्रेस नहीं करना है, बहुत ही हल्के हाथों से बनाना है। इसी तरीके से हम सारी बॉल्स को तैयार कर लेंगे। अगर आप मोज़रेला चीज़ लेते हैं तो इसमें जो खिंचाव आता है, जैसे हम लोग डोमिनोज़ का कुछ पिज्ज़ा खाते हैं तो उसमें जो मोज़रेला चीज़ पड़ती है उससे जो खिंचाव आता है वो बहुत ही टेस्टी लगता है। बस इसीलिए मैंने यहाँ पर मोज़रेला चीज़ यूज़ की है। तो सारी बॉल्स बन चुकी हैं। अब हम इसके लिए करेंगे एक कोटिंग तैयार। तो इसके लिए हम एक बोल में डालेंगे दो से तीन टेबल स्पून कॉर्नफ्लोर, इसमें डालेंगे थोड़ा सा पानी और इसका एक बहुत ही पतला सा मिक्सचर तैयार कर लेंगे। हमें इस मिक्सचर को बिल्कुल भी गाढ़ा तैयार नहीं करना है, बस हम बिल्कुल पतली सी लेयर कोटिंग की लगाएंगे इसके ऊपर। इससे ये बहुत ही क्रिस्पी हो जाता है। कढ़ाई में करेंगे ऑयल को गरम। इसके लिए हमें बहुत ही तेज ऑयल गरम चाहिए।
क्योंकि हमने इस पर कॉर्नफ्लोर की हल्की सी कोटिंग की है, जिससे वो कढ़ाई की बॉटम में चिपके नहीं। बस इसे हम गोल्डन होने तक अलटते पलटते फ्राई कर लेंगे। तो अगर आपको मेरी रेसिपीज पसंद आती हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना, लाइक करना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट recipe के साथ।